सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट व bar council of India, bar council of Uttar Pradesh ने अधिवक्ताओं के लिए एक निर्णय जारी किया है, जिसमें ऐसे अधिवक्ता जो नॉन प्रैक्टिशनर हैं, जो लगातार विधि व्यवसाय से जुड़े हुए नहीं हैं, जिनकी कोर्ट में लगातार उपस्थिति नहीं है, ऐसे अधिवक्ता बार एसोसिएशन मथुरा के चुनाव में वोट नहीं डाल सकेंगे और उन्हें बार एसोसिएशन से मिलने वाली सुविधाएं भी नहीं मिलेंगी। इस संबंध में मथुरा बार एसोसिएशन के अध्यक्ष अजीत तेहरिया और सचिव सत्येंद्र कुमार परिहार ने जानकारी देते हुए बताया कि ऐसे 1200 अधिवक्ता चिन्हित किए गए हैं जो विधि व्यवसाय से नहीं जुड़े हुए हैं, नॉन प्रैक्टिशनर हैं। अब उन्हें बार एसोसिएशन में मिलने वाली सुविधाओं से वंचित रखा जाएगा।
बार काउंसिल ऑफ इंडिया और उत्तर प्रदेश ने एक ऐसा निर्णय लिया अधिवक्ताओं के लिए कि जिसे आप सुनकर चौकन्ना हो जाओगे, क्योंकि अधिवक्ता तो हैं लेकिन उन्हें वोट डालने का राइट नहीं होगा बार एसोसिएशन में। ऐसे अधिवक्ता कि जो विधि व्यवसाय नहीं करते हैं, विधि व्यवसाय का मतलब जो प्रैक्टिस नहीं करते हैं बरकरार लगातार, ऐसे अधिवक्ताओं को बार एसोसिएशन के चुनाव में मत डालने का कोई अधिकार नहीं है। इसकी पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मथुरा बार एसोसिएशन के अध्यक्ष अजीत तेहरिया साहब और सचिव सत्येंद्र सिंह परिहार साहब। सर, अध्यक्ष जी से बात कर लेते हैं। आ, कल एक निर्णय आप ऐसा आया है कि वो खलबली मच गई अधिवक्ता जगत में। आ, क्या है वो पूरा निर्णय कि अब जो अधिवक्ता प्रैक्टिस नहीं करते हैं वो बार एसोसिएशन के चुनाव में वोट नहीं अधिकार डाल सकते?
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगा कि खलबली नहीं मची है। व्यावसायिक अधिवक्ता जो विधि व्यवसाय से जुड़े हुए हैं उन सब में खुशी की लहर है और बार में हम लोगों का सम्मान उन्हीं के द्वारा किया जा रहा है।
जी।
जहाँ तक वोटिंग राइट का समाप्त सवाल है, वोटिंग राइट के अलावा व्यावसायिक अधिवक्ताओं की परिभाषा एक एसएलपी दाखिल हुई ऑनरेबल हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में और उसके बाद पीआईएल दाखिल हुई और उसके अगेंस्ट में जाके एपेक्स कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दाखिल हुई।
जी।
उनमें अधिवक्ता व्यवसाय की परिभाषा तय की गई। एक बार एक वोट के संबंध में निर्णय पारित हुआ और उसके लिए गाइडलाइन जारी हुई बार काउंसिल ऑफ इंडिया को। बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा स्टेट बार काउंसिल्स को गाइडलाइन जारी की गई। उसी गाइडलाइन के तहत यूपी बार काउंसिल द्वारा मथुरा को सर्कुलेशन लेटर जारी हुआ। उसके तहत जो मानदंड उसमें व्यावसायिक अधिवक्ताओं के लिए रखे गए और बार की सदस्यता के संबंध में रखे गए, उनका पालन करते हुए ये लिस्ट तैयार की गई और ये लिस्ट अब बार काउंसिल उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर लोड हो रही है हर ज़िले की।
कई बार ऐसा होता है कि लगातार कोई भी अधिवक्ता प्रैक्टिस में नहीं है, लेकिन सपोज कीजिए साल में अगर वो दो केस में या एक केस में अपना वकालतनामा लगाता है तो क्या उसको अधिकार होगा या नहीं होगा?
ये सारी चीज़ें जो गाइडलाइन जारी हुई हैं उसके तहत है। जो हमने लेटर जारी किया है, सर्कुलेट किया है, उसमें एसएलपी का उल्लेख है, पीआईएल का उल्लेख है, गाइडलाइन का है, एडवोसी एडवोकेसी एक्ट के चैप्टर थ्री का उल्लेख है।
मथुरा में कितने अधिवक्ता ऐसे हैं कि जिन्हें आइडेंटिफाई किया है कि जो प्रैक्टिशनर नहीं है?
जो प्रैक्टिशनर नहीं है उसमें लगभग 1200 अधिवक्ता भी आइडेंटिफाइड हुआ है। इसके अलावा जो वन बार वन वोट का सिद्धांत है उसमें हमने रेवेन्यू फॉरम, गोवर्धन फॉरम जो है, महावन फॉरम, इन सब के लिए सर्कुलेशन जारी कर दिया है कि जो लोग वहाँ रहना चाहेंगे वो लोग मथुरा बार के मेंबर नहीं होंगे और जो मथुरा बार की मेंबरशिप रखना चाहेंगे उन्हें दूसरी फॉरम की मेंबरशिप छोड़नी पड़ेगी। उसके बाद में जो और छटनी होगी उसके संबंध में अभी आगे सूचित किया जाएगा।
यहाँ पर बार एसोसिएशन सचिव हैं सत्यम कुमार परिहार साहब। आ, क्या डिसीजन है और इस डिसीजन को आप किस तरीके से देख रहे हैं और मथुरा में ऐसे कितने अधिवक्ता होंगे कि जो प्रैक्टिशनर नहीं है और इस गाइडलाइन के तहत उन्हें बोर्ड का अधिकार खोना पड़ेगा?
देखो, सबसे पहले हमारे प्रैक्टिसिंग एडवोकेट जो है मथुरा बार में, उन्होंने हमें एक प्रार्थना पत्र दिया, उसमें करीब करीब 800 लोग थे, अधिवक्ता थे जो प्रैक्टिस कर रहे हैं। उन्होंने सबसे पहले मांग रखी कि जो नॉन प्रैक्टिशनर है वो यहाँ से हटाए जाएं। ये हमारा भाग्य कही है कि उसी समय में ऑनरेबल हाई कोर्ट का, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का और बार काउंसिल का ये आदेश आ गया कि कौन अधिवक्ता रहना चाहिए, कौन नहीं रहना चाहिए। हमारे यहाँ जो इलेक्शन होता है वो इलेक्शन सिर्फ अधिवक्ताओं का इलेक्शन है। तो सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने जो डायरेक्शन दिया कि किन लोगों को वोट डालने का अधिकार है वो सिर्फ प्रैक्टिसिंग एडवोकेट को है, इसलिए हमने उनके गाइडलाइन पे अपने यहाँ पे पूरा सर्वे किया, कौन लोग प्रैक्टिस में हैं और कौन लोग प्रैक्टिस में नहीं हैं। अध्यक्ष जी के निर्देशानुसार उस, उस पर हम लोगों ने काम किया, पूरी टीम ने, एक हमारी पूरी टीम लगी हुई थी और उसमें 1200 लोग हमारे आइडेंटिफाइड हुए अभी तक, जो हमने आउटसाइडर माने हैं और जो प्रैक्टिस में नहीं है।
सवाल ये भी है कि प्रैक्टिस में लगातार नहीं है, लेकिन सपोज कि एक केस में अगर वो अपना वकालतनामा लगा रहे हैं तो क्या उन्हें राइट मिलेगा या नहीं मिलेगा?
वकालतनामा एक लगाने से कोई मतलब नहीं है, वो एस एल पी अभी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है कि कितने वकालतनामा साल में होने चाहिए, वो कंटिन्यू है अभी
हाँ
मैं बता इस पर मैं बता दूँ,
सुप्रीम कोर्ट में।
जी,
व्यावसायिक अधिवक्ता के वकालतनामा कितने लगे इसका कोई अर्थ नहीं है। जो एपेक्स कोर्ट का जजमेंट है उसमें अधिवक्ता की उपस्थिति न्यायालय में कितनी रहती है उसको कंसीडर करते हुए ये गाइडलाइन जारी हुई है।
तो क्या ऐसा कोई प्रेजेंटेशन का कुछ रहेगा कि कितनी प्रेजेंट न्यायालय में होनी चाहिए?
देखिए, यहाँ इस कैंपस में सब एक दूसरे को जानते हैं, जो आते हैं उनकी उपस्थिति है, और जो केवल एक या दो दिन आएंगे या किसी दूसरे अधिवक्ता के वकालतनामे पर दस्तखत करके क्लेम करेंगे उनको व्यावसायिक अधिवक्ता नहीं माना जाएगा। एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि यहाँ जो अधिवक्ता अन्य व्यवसाय में हैं, चांदी व्यवसाय में हैं और किसी व्यवसाय में हैं, पार्टनरशिप में हैं, कॉलेज स्कूल से जुड़े हुए हैं, जो कहीं दूसरी जगह से अपना प्रॉफिट ले रहे हैं, वे सभी इस परिभाषा में आते हैं।
वे सारे अधिवक्ता भी इस परिभाषा में आते हैं कि वो शुद्ध विधि व्यवसायी नहीं है। ये जो परिभाषा तय की गई है वो शुद्ध विधि व्यवसायी की है। उसको कितने मुकदमे साल में मिलते हैं ये मटेरियल नहीं है। उसकी यहाँ वकालत में उपस्थिति कितनी रहती है इसको मटेरियल रखा गया है।
अधिवक्ता जगत इस निर्णय को किस तरीके से देख रहा है? आप देख रहे हैं कि यहाँ कुछ अधिवक्तागण भी हैं, तो कैसा माहौल आपके इस आदेश के बाद रहा है यहाँ का?
बहुत पॉजिटिव माहौल रहा है। जितने व्यवसायिक अधिवक्ता हैं सब खुश हैं, उनके संदेश आ रहे हैं और अच्छे कार्य के लिए हमारी सराहना कर रहे हैं।
धन्यवाद। बातचीत हमारे साथ रहे मथुरा बार एसोसिएशन के अध्यक्ष अजय तेरिया साहब और सचिव सत्य कुमार परिहार। एक हाईकोर्ट का भी एक निर्णय है और जो बार एसोसिएशन, जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया है और उत्तर प्रदेश है, उसका एक निर्णय ये आया है कि ऐसे अधिवक्ता कि जो इन प्रैक्टिस में नहीं है, जो लगातार इनका विधि व्यवसाय नहीं है, लेकिन वो अधिवक्ता हैं, ऐसे अधिवक्ताओं को जिन जो कोर्ट में जिनकी अनुपस्थिति नहीं है, लगातार उनकी प्रैक्टिस नहीं है, अब वो अधिवक्ता बार एसोसिएशन के चुनाव में वोट नहीं डाल सकेंगे। एक ऐसा आदेश जारी हुआ है जो मथुरा बार एसोसिएशन ने भी जारी कर दिया है। अध्यक्ष और सचिव ने भी साफ तौर पर यह आदेश और निर्देश जारी कर दिया है। और इस आदेश के बाद यह आइडेंटिफाई भी किया गया है कि मथुरा में करीब ऐसे 1200 अधिवक्ता हैं कि जो बरकरार प्रैक्टिस में नहीं है, यानी कि विधि व्यवसाय लगातार नहीं है उनका, लेकिन वो अधिवक्ता हैं। तो ऐसे सभी अधिवक्ता अब बार एसोसिएशन के चुनाव में शामिल नहीं होंगे। अध्यक्ष जी, आ, आ, कुछ और कहना चाह रहे हैं अध्यक्ष जी?
केवल एक एसोसिएशन या एक फोरम का मेंबर रह सकते हैं।
इसका मतलब ये हो रहा कि अगर आप बार एसोसिएशन के मेंबर हैं तो गोवर्धन जो वहाँ की जो फोरम है उसके मेंबर नहीं होंगे, ये रेवेन्यू के, यानी इस, इसका मतलब ये है। तो ये भी एक आदेश नया है और हमें भी उम्मीद है कि जो विधि व्यवसाय में पूर्ण रूपेण जो समर्पित अधिवक्ता हैं, जो इन प्रैक्टिस में है, उनके लिए भी एक अच्छा डिसीजन है। लेकिन अब अधिवक्ता वो भी हैं जिन्होंने पढ़ाई की है, लेकिन वो प्रैक्टिस में नहीं है। अब आने वाले समय में देखना होगा कि इस मामले में आगे कार्रवाई और क्या हो पाती है। new
हमारे कुछ और अधिवक्ता हैं जो आपसे बात करना चाहते हैं, जिन्हें बेहद खुशी है।
बिल्कुल मैं बात करना चाहूँगा, या कुछ अधिवक्ता है क्या कुछ कहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा कि ये बोल्ड निर्णय कई सालों से पेंडिंग चला चला आ रहा था, कई कार्यकारिणी आई और ये कहते कहते चली गई कि इस तरीके का निर्णय होना चाहिए, लेकिन जो निर्णय अध्यक्ष और सेक्रेटरी साहब ने लिया है, हम कई सालों से मांग करते हुए चले आ रहे थे। जब सेक्रेटरी साहब चुनाव लड़ रहे थे तो हम हमने इनसे ये मांग रखी थी कि सेक्रेटरी साहब यदि आप सेक्रेटरी हो जाते हैं तो इस तरीके के व्यवसाय में जो लोग अनलीगल तरीके से केवल और केवल अपने प्रॉफिट के लिए कि मैं वकील हूँ, किसी थाने में जाके धमक दिखाना, किसी अधिकारी के सामने आके धमक दिखाना कि साहब मैं वकील हूँ, ऐसा ऐसा इस तरीके की नहीं चलेगा।
ऐसा संभव नहीं है।
तो उन्होंने हमको आश्वासन दिया था, उस पर ये खरे उतरे।
पूर्व सचिव हैं बार मथुरा बार एसोसिएशन के, यहाँ पर हम उनसे बात करना चाहेंगे। एक निर्णय आया है कि जो इन प्रैक्टिशनर नहीं है अधिवक्ता, वो बार के मतलब वोट डालने का अधिकार नहीं है, क्या कहेंगे आप उनको?
देखिए, निर्णय UP bar council, all India bar council, supreme court और हाई कोर्ट के निर्णय के तहत लिया गया है। माननीय अध्यक्ष और माननीय सचिव जो मौजूदा हैं, उनने बहुत सोच समझ कर निर्णय लिया है और बार के हित में लिया गया है।
देखा कि आपने बार के हित में है अधिवक्ताओं का ये कहना, हमें भी उम्मीद है कि सभी अधिवक्ता इसे फॉलो भी करेंगे, लेकिन आगे भी इस मामले में क्या कुछ कार्रवाई होगी वो हम आपको अभी अपडेट कराएंगे। बहरहाल ऐसे अधिवक्ता जो प्रैक्टिस में नहीं है वो बार एसोसिएशन के चुनाव में वोट नहीं डाल सकेंगे। न्यूज़ पर्सन संतोष सिंह के साथ गोविंद भारद्वाज।